नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरी चैनल में फिर से एक बान में हूँ आपकी वही अंजली रहते हैं आज सुपास ही लेकिन साथ नहीं होते कुछ लोग मुझसे जलते हैं बस खाक नहीं होते जी आपने सही सुना हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं सबसे मेले आज इनका बर्टे हैं या अनुवर्सरी हैं उनको मेरी और से ठेर सारी गुड़ विशेज तो चलिए अब शिरू करते हैं जिन्दगी आप पर हस्ती है जब आप दुखी होते हो जिन्दगी आप पर मुस्कुराती है जब आप खोश होते हो लेकिन जिन्दगी आपको सलाम करती है जब आप दूसरों को खुश करते हो हमेशा दूसरों के चहरे पर मुस्कान लाकर देखे भगवान भी आप पर नास करेंगे जिसे व्यक्ति ने अपनी आदते बदल ली वो कल बदल जाएगा लेकिन जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है आप अपना भविश्य नहीं बदल सकते पर अपनी आदतों बदल सकते हो और बदली हुई आदते आपका भविश्य बदल देंगी आप भी अपनी बोरी आतों को छोड़ दे अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जिंदगी में सफलता जरूर हासिल कर पाएंगे अगर आपके बाद जरूरत से ज़ादा है तो उसे उनसे शेर कीजिए जिन्हें इसकी सबसे ज़ादा जरूरत है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि अज़ाब केरी जो है भागिशाली रंग केसर गया रहने वाला है यानि कि की स्ट्री औरंज आप कह सकते हैं और जो लखी नंबर है वो लखी नंबर तीन रहेगा आज कुछ बातों को पूरा होने के लिए जरूरत से ज़ादा वक्त लग सकता है इसलिए आज आज आपको सयम बढ़तने की बहुत अवश्यक्ता पढ़ सकती है दूसरों के द्वारा लिएगी जो फैसले है वो आपके लिए तकलीव का कारण भी बन सकते है फिर भी इसके बारे में कुछ नहीं कह पाना आपके लिए ज़्यादा तकलीव दायक होगा यानि कि आप बोल नहीं पाएंगी जो भी इनोंने फैसला रिया है बस आपको उसी फैसले की कौणिंग चलना पड़ेगा तो ये थोड़ा आपके लिए आज के दिन मुश्किल वरा हो सकता है लेकिन कई लोगों के लिए जारतल लोगों के लिए ठीक है लेकिन आप इसे कुछ लोगों के लिए तकलीव हो सकती है इसके साथ ही आज किसी पूराने मामलों का भी निप्टारा हो सकता है जादा भागा दोड़ी के बाद भी सिधियां जो हैं वो काफी लाबना एक नजर आ रही है कोई भी काम करने से पहले उसकी जो प्लानिंग्स है योजना है या प्ररूप जरूर बनाए इससे जो हैं आप किसी भी प्रकार की गलती होने से बचेंगे आपको हर चीज पहले पता लग जाएगी आपको क्या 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 करना है और हाँ आज घर की रखर खाव और मरम्मत से लेड़ आगर कोई प्लानिंग बना रहे हैं तो इन सबी कारों के लिए समय बहुत ही बढ़िया है तो आप घर की रखर खाव के लिए मुरम्मत करवाएं या उनको आप रणिवेशन करवाना चाहते हैं तो वो भी करवा सकते हैं बहुत बढ़िया रहेगा आज ननिहाल के साथ समंदों में काफी प्रकार के विवाज जैस इस्तितियां बन रही है अपने सभाव को सहज और शांती में बना कर रखे बाहर की गदी विद्यों में समेश पैंठों का बाहर जादा ही आपका मन लगेगा आज के दिन लेकिन इसका कोई उचीत रिजल्ट तो हासल नहीं होगा न जिसकी वज़े से मन भी खिन रहेगा तो आपको जो है वही करना चाहिए जिसमें आपका फायदा हो आज सेसर रिलेड़ समस्याएं भी कम होने जा रही है किसी बज़े से आपका जो उच्सा है और काम पर भी ज़्यादा फोकस नहीं सकते हैं आप और इसे जो है काम पर जादा गती शीलता मिल सकती है जिस परिशानी की कारण आप जादा चिंता में रह रहे थे उसके बारे में कुछ आपको जो है पॉजिटिव बदलाब नज़र आने शुड़ हो जाएंगे जो कि आपके लिए और आपके परिवार के लिए बहुती रहा दिलवा सकता है साथ में आज जो परिवारी कौर व्यक्ति गजो गती विधियां है उसको जरा बालंस बनाई रखने में आज प्लानिंग बना सकते हैं इसमें कामियाबे भी हासल कर पाएंगे आप में और जादा आत्म श्वास जागरित होगा स्टूरेंस का मन भी अपनी पढ़ाई के प्रती पूरा जो है फोकस्ट रहेगा ध्यान लिखीगा कि कोई पुराना जो मुद्दा है वो कहीं उभर न जाए आपका बहुत ही जादा अनुशासित होना भी कभी कभी परिवारी के लोगों के लिए परिशानी का कारण भी बन सकता है जरा अपने विभार में फ्लक्सिबिलिटी लिच्शीला बन लाई है जरा तब भी सब कुछ ठीक होगा अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं बिजनस और कैड़र के आज कारण शित्र में आपकी उपस्थिती होना बहुत ही जादा जरूरत है क्योंकि करमचारियों के लापरवाहे के वज़ए से विवस्तिता पिकड़ भी सकती है सरकारिय और प्राइवेट कंपने की द्वारा कोई इंपोर्टन अथारिटी वगएरा कई लोगों को मिल सकती है जो कि आपके लिए बहुत बड़ी बात हो सकती है काम के जगा दी गई जिम्मेदारी को ठीक से निभाने की कोशिश करने होगी जिम्मेदारी अगर बड़ी है तो इसको जड़ा बखो भी निभाइए सो समझकर हर चीज़ को करिए तो आपको अपना 100% सबसे अच्छा देना है तो आपको इसमें कामयाबी भी मिल सकते है इसे के साथ ही आज वे विसायक गतिवेदिया जो है नॉर्मल भी बनी रहेंगे इस समय जो है तरक्की की आसान नजर आ रहे हैं बहतरी नफसर मिलेंगे अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं अपने कारे को प्रती पूरी निष्ठा से रखें तो सब कुछ ठीक हो सकता है नौकरी पीशा लोगों को अपने लक्ष हासल करने के लिए और भी जादा आज महनत करनी पड़ सकती है और आप ये महनत जरूर करेंगे ताकि आप अपने लक्ष को जल के सिल्दी हासल कर पाएं कई लोगों को आज किसी प्रकार का टार्गेट वगएरा भी मिल सकता है टार्गेट कर फूरा करते-करते आप काफी जादा समय जो है आफिस में गुजर सकता है जिसकी वज़े से आप अपने लिए टायम भी नहीं निकाल पाएंगे साथ ही में आज जो है काम से रेलेटिर बातों में प्रकती नजर आने से भी अभी थोड़ा और वक्त लग सकता है के लोगों को यानि कि अगर आपका काम थोड़ा मंदा चल रहा था तो आपको थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा फिर जो काम है वो पहले से जादा बैटर होना हुआ शुरू हो जाएगा ये जगे साथ ही आज इस्तिया दुलाब कारी है ही लेकिन आज ब्लड शुगर के जो शिकाल लोग हैं उनको जादा सजकता बटनी चाहिए कुछ भी मीठा ना खाएं अच्छा हेल्धी फूर खाएं तो सब कुछ ठीक हो सकता है तो अब आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं आज के चो है लव लाईफ के बारे में लव लाईफ आज आज आपके बारे में कह रही है कि आज प्रिये जनों से दूर रहने की वज़ेसे मान्सिक तक्लीफे हो सकती हैं आपको पती-पतनी के सबंदों में इगो की वज़ा से कुछ दूरियां भी आ सकते हैं जिसका असर घर के वातावरन को भी खराब कर सकता है प्रेम से रिलेटी रोमांतिक जो चीजें हैं वो काफी कुष्टुमा बनती नज़र आने वाली है प्रेम समंदों में अगर किसी का तनाव भी चल रहा है तो वो भी कम होता नज़र आएगा आज जीवन सादी का सहयोग और सलह आज आपके मनोबल को बना कर रखेगा प्रेम समंदों में बर्यादा का ध्यान ज़रूर रखेगा अपने लिमिट क्रॉस मत कीज़ेगा साद में अगर आप घर में अपने बारे में बताना चाहते हैं अपने डिलेशन के बारे में तो भी बता सकते हैं तो आपको जवाब में हाँ ही मिलेगा पेरट्स आप दुनों के मान सकते हैं और आप अपने रिष्टी को जो है शाद ही सुजा जिन्दगी में तब दिल कर सकते हैं। लव लाइफ के बाद अब बागे बढ़ते हैं और बात करते हैं स्वास्ते के। मौसम की वज़े से कोई infection हो सकती है कई लोगों को छाती में specially तो आपको ध्यान रखना है। अपनी दिन चरह के उसे विष्टित कीजेगा, सर्दी से बचाव कीजेगा। लोग बीपी से रिलेटीड अगर कोई समस्या है तो वो के लोगों को तकलिफ दे सकती है। असिडिटी, गैस, यह सब चीजे होती हो सकती हैं। जादा गरिष्ट पधार्तों का सेबन मत कीजेगा। सेहत में positive बदलाव आपको नजर आ सकते हैं, बाकि सब कुछ ठीक नजर ही आ रहा है। तो भेल्थ के बाद अंतर में बात कर लेते हैं आज के विशे शुबाई के बारे में। तो विशे शुबाई आज आपके लिए कहता है कि आज आपको जो है पीली वस्तमों का दान करना है। तो दोस्तों अगर आपके वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें, शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना आपको भी भी न भूलेगा। नन्यवाद।